स्वागत है किसान भाइयों आपका आज की इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में किसान भाइयों हम बात करेंगे कि गन्ने में किसान भाइयों आपने जो है दूसरी जो खाद है किसान भाइयों वो कब देनी है और कौन-कौन सी खाद का इस्तेमाल जो है आपने दूसरी खाद में किसान भाइयों करना है ताकि आपके गन्ने की किसान भाइयों जो ग्रोथ है वो अच्छी तरीके से हो सके। और इसके साथ साथ जो आपके गन्ने में किसान भाइयों कल्लों का फुटाव हुआ है वो सारे जो कल्ले हैं उनकी ग्रोथ जो है वो मलेबल केन की तरफ किस तरीके से बढ़ सके उसके बारे में ही किसान भाइयों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो किसान भाइयों सबसे पहले बात करते हैं कि आपने जो है जो गन्ने की फसल में किसान भाइयों जो दूसरी जो खाद है उसको जो है कब लगाना है। तो किसान भाइयों जो दूसरी खाद है वो लगभग आपने अपने गन्ने की खेत में तब देनी है किसान भाइयों जब आपका गन्ना जो है लगभग जो है सत्तर से अस्सी दिन का किसान भाइयों हो जाए। जब आपका गन्ना जो है सत्तर से अस्सी दिन का हो जाए उस समय पर किसान भाइयों आप जो है खाद की दूसरी जो खुराक है वो अपने गन्ने में किसान भाइयों डाल सकते हैं। और दूसरी जो खाद में आपने जिन जिन खादों का किसान भाइयों इस्तेमाल करना है वो आप वो भी आपको बताएंगे। तो किसान भाइयों जो खादें आपने दूसरी खाद के रूप में इस्तेमाल करनी है वो किसान भाइयों हैं डीएपी किसान भाइयों लगभग जो है 25 किलो किसान भाइयों डीएपी जो है आपने इस्तेमाल करनी, लगभग 5 किलो बीघे की डीएपी, इसके साथ में 25 किलो ही किसान भाइयों जो है पोटास भी आपने इस्तेमाल करनी है। 25 किलो पोटास, 25 किलो डीएपी और इसके साथ में ही किसान भाइयों आपने जो है लगभग जो है 20 किलो किसान भाइयों साथ में जो है यूरिया का भी इस्तेमाल इसके साथ में करना है। और इसके साथ में एक और अपने खाद ले लेनी है वो है किसान भाइयों आपकी हो गई माइक्रो न्यूट्रिएंट्स यानी कि सूक्ष्म पोषक तत्व। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी का, का भी इस्तेमाल किसान भाइयों आपने जो है 10 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से किसान भाइयों करना है। ये किसान भाइयों चार खादें हैं जिनका इस्तेमाल जो है आपने दूसरी खाद के रूप में किसान भाइयों अपने गन्ने की फसल में करना है। अगर इन खादों का इस्तेमाल करते हैं तो देख पाएंगे कि आपके गन्ने की किसान भाइयों जो ग्रोथ है वो किसान भाइयों बहुत अच्छी बनेगी ग्रोथ। और इसके साथ साथ जो आपके गन्ने में किसान भाइयों जो टिलर्स निकले हैं जिस प्रकार से निकलते हैं वो सारे जो टिलर्स हैं किसान भाइयों वो उनकी जो ग्रोथ है हर टिलर्स की वो किसान भाइयों बहुत ही अच्छी जो है वो चलेगी, यानी कि जो मलेबल केन की तरफ जो है गन्ना जो है आपका वो बढ़ने लगेगा। इस प्रकार से काफ़ी अच्छी ग्रोथ जो है आपकी गन्ने की देखने को मिलती है। तो ये जो किसान भाइयों खाद है वो एक संपूर्ण खाद कह सकते हैं गन्ने के लिए है। इसमें डीएपी भी है, पोटास भी है और आपका नाइट्रोजन भी रहेगा और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स यानी कि जो सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं जैसे कि बोरान हो गया आ, या मैग्नीशियम हो गया, क्या और भी कई तरीके के जो सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं वो सारे जो है आपको आपके गन्ने को जब मिलेंगे तब आपका गन्ने की जो ग्रोथ है किसान भाइयों वो बढ़ेगी। इसके साथ साथ में क्या होगा कि आपके गन्ने की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है जिसको कि हम कहते हैं कि डिसीजेज के प्रति जो उसकी प्रोटेक्शन पावर है वो किसान भाइयों काफ़ी अच्छी जो है देखने को मिलेगी, यानी कि आपके गन्ने में जल्दी रोग नहीं आएंगे। क्योंकि अगर आपके गन्ने में किसी भी प्रकार की कोई डिफिशेंसी नहीं होगी, किसी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की या किसी भी पोषक तत्व की आ, कमी नहीं होगी, तो आपका गन्ना जो है किसान भाई वो हरा भरा रहेगा। आप देख सकते हैं कि गन्ना आपका बिल्कुल जो है हरा भरा रहेगा, उसमें क्लोरोफिल की जो मात्रा है वो अच्छी रहेगी, फोटोसिंथेसिस जो है आपका गन्ना वो अच्छी तरीके से कर पाएगा। तो ये जो सारे किसान भाइयों फ़ायदे हैं वो आपको इस खाद के मिलेंगे। तो किसान भाइयों आशा करते हैं कि आज की ये जानकारी जो है आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो करिएगा लाइक, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी करिएगा सब्सक्राइब। धन्यवाद किसान भाइयों।